नमस्ते बच्चों, आपकी आज की ये वीडियो है फिजिक्स क्लास ट्वेल्थ और पार्ट वन। अच्छा, इससे पहले का जो हमने था वो क्लास में कर लिए थे लगभग पंद्रह सोलह पेज, तो ये वीडियो उसके आगे से शुरू होगी। ये चैप्टर बिल्कुल शुरू से नहीं पढ़ाऊँगा मैं, क्योंकि इससे पहले का काफ़ी कुछ मैं क्लास में करा चुका हूँ। जो बच्चे क्लास में आ रहे थे उन्होंने आराम से वो पढ़ लिया था और अच्छे से समझ भी लिया था। उसके अंदर हमने कूलाम का नियम और आवेश का क्वांटीकरण, आवेश को किस प्रकार से एक जगह एक इस वस्तु से दूसरी वस्तु पर ले जाया जाता है, वो घर्षण द्वारा, प्रेरण द्वारा, चालन द्वारा, वो सब हमने क्लास में कर लिए थे। तो उसके बाद का जो अब आगे का है वो इस वीडियो में चलेगा। तो ये वीडियो बेशक पार्ट वन है, लेकिन ये वहाँ से शुरू होगी जहाँ से आपको स्कूल में पढ़ा दिया गया था, उससे आगे से। तो इस वाली वीडियो में हम देखेंगे। अच्छा, उससे पहले मैंने आपको कुछ नोट्स भेजे हुए हैं ग्रुप पे, मतलब भेजे थे, आपने उतार लिए थे जब क्लास के दौरान। में एक पेज रह गया था मुझे समझाने के लिए, न्यूमेरिकल्स करा दिए थे मैंने। एक पेज था, आप देखते समझ जाएंगे। पेज था ये वाला, वैद्युत बल तथा गुरुत्वाकर्षण बल की तुलना। ये आपने नोट कर लिया था, लेकिन ये थोड़ा समझाने के लिए मेरा रह गया था। हालांकि इसमें समझाने का इतना है नहीं, सब कुछ लिखा हुआ है, फिर भी एक बार देख लेते हैं। तो आपने विद्युत बल हम पढ़ ही रहे थे इस चैप्टर में, और मैंने बताया था कि इसका फॉर्मूला सेम टू सेम गुरुत्वाकर्षण बल की तरह है। ठीक है, बस इसमें Q one Q two upon R square है, इसमें M one M two upon R square था। वो सब मैंने क्लास में डिस्कस कर लिया था, वो आप पीछे उन्होंने काम किया हुआ है पूरा, वो पीछे पेज पलट के देखेंगे, सब मिल जाएगा। तो थोड़ा सा इसका रिवीजन करेंगे, उसके बाद देखेंगे इस वीडियो को तो और अच्छे समझ में आएगी। तो इसमें क्या था कि वैद्युत बल और गुरुत्वाकर्षण बल, इसके अंदर ये कुछ तुलनाएं हैं, मतलब ना तो ये अंतर है ना ये समानता है, ये मिक्स हैं। ठीक है, तो मिक्स में जैसे कि पहला वाला है, इसमें लिखा हुआ है दो आवेशों के बीच लगता है और ये लगता है दो द्रव्यमानों के बीच। ये आप जानते ही हो, गुरुत्वाकर्षण बल लगता है द्रव्यमानों के बीच और ये लगता है आवेशों के बीच। इसलिए इसके फॉर्मूले में होता है Q one Q two upon R square, के फॉर्मूले में आता है M one M two upon R square. अच्छा, दोनों के बटे में आर स्क्वायर है, दोनों ही व्युत्क्रमानुपाती किसके हैं, वन अपॉन आर स्क्वायर के। ये भी मैं क्लास में कई बार बता चुका हूँ, फिर भी मैं रिपीट ही कर रहा हूँ इसको। उसके बाद तीसरा है इसमें ये माध्यम पर निर्भर करता है, माध्यम पर निर्भर करता है। मैंने बताया था एप्सिलॉन, आपको बताया था एप्सिलॉन, एप्सिलॉन नोट ये याद होंगे, नहीं होंगे तो एक बार आप किताब खोल के देखना। ये माध्यम के बारे में बता रहे थे आपको, माध्यम की विद्युतशीलता। ठीक है, तो इस पर फ़र्क पड़ता है कि आपने उसको पानी में रखा हुआ है कि निर्वात में रखा हुआ है कि वायु में है, किस तरह से है, तो इस पर फ़र्क पड़ता है, यानी ये माध्यम पर निर्भर करता है। जबकि गुरुत्वाकर्षण बल माध्यम पर निर्भर नहीं करता, इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि बीच में माध्यम है क्या।
ठीक है, तो पृथ्वी से सूरज के बीच में क्या लगता है? गुरुत्वाकर्षण बल, जो कि निर्वात है, और आपके और पृथ्वी के बीच में क्या लगता है? गुरुत्वाकर्षण बल, जो कि वायु है जिसका माध्यम। तो इस तरह से इस पर माध्यम का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, इसलिए ये माध्यम पर निर्भर नहीं करता। उसके बाद अगला है चौथा, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम लागू होता है। क्रिया प्रतिक्रिया का यानी एक वस्तु दूसरे पर जितना लगाती है, दूसरी वस्तु उसी अपनी प्रतिक्रिया दिखाती है। ये वैद्युत बल में भी दिखाती है और गुरुत्वाकर्षण बल को तो आप सही से जानती हो, ये क्रिया प्रतिक्रिया लागू होती है। तो पूरा न्यूटन का नियम था, ये सब हमने पढ़ा था इलेवेंथ क्लास में, गुरुत्वाकर्षण बल, क्रिया प्रतिक्रिया नियम। तो गुरुत्वाकर्षण बल तो हम पूरा डिटेल में पढ़ चुके हैं, वैद्युत बल से उसकी तुलना करके समझाया जा रहा है ताकि आपको ये अच्छे से समझ में आ जाए। उसके बाद पांचवा है आंतरिक क्रिया बल। कैसा बल है? आंतरिक क्रिया बल। और ये भी कैसा है? आंतरिक क्रिया बल। आंतरिक क्रिया का क्या मतलब है? ये दो वस्तुओं में परस्पर लगता है। तो यहाँ पे दो आवेशों की बात होती है और यहाँ पे दो द्रव्यमानों की, लेकिन ये दो वस्तुओं के बीच में ही लगता है कहीं ना कहीं, और आपस में, यानी एक वस्तु दूसरे पर लगाती है और दूसरी वस्तु पहले पर लगाती है। तो इस वजह से इसको हम क्या बोल देते हैं? ये आंतरिक क्रिया बल है। उसके बाद ये कैसा है? संरक्षी बल। और ये कैसा है? संरक्षी। ये मैंने इलेवेंथ में आपको खूब ढंग से समझाया था कि संरक्षी बल कौन से होते हैं, जिनके द्वारा किया गया कार्य आपको पुनः प्राप्त हो जाए। जैसे कि मैंने एग्जाम्पल दिया था, अगर मैं कोई डस्टर लूँ, उसको ऊपर उठाऊँ और उसको छोड़ दूँ तो वापस वो ज़मीन पर पहुँच जाएगा। तो इसका मतलब जितना कार्य मैंने उसे ज़मीन से ऊपर उठाने में किया, उतना कार्य पुनः प्राप्त हो गया कि डस्टर वापस अपनी जगह पहुँच गया मेरे बिना कोई कार्य किए। सिर्फ मुझको डस्टर को छोड़ना पड़ा, डस्टर अपने आप पहुँच गया जिसमें मैंने कोई कार्य नहीं किया। तो ऐसे बल होते हैं संरक्षी, और जिनमें ये कार्य प्राप्त नहीं हो पाता वो कैसे होते हैं? असंरक्षी। ये आपको इलेवेंथ में खूब समझा दिया गया था। तो ये दोनों ही बल कैसे हैं? संरक्षी, यानी वैद्युत बल के विरुद्ध किया गया कार्य भी आपको पुनः प्राप्त हो जाता है। उसके बाद क्या है? उसके बाद है सेवेंथ नंबर है, परिमाण बहुत बड़ा होता है और इसका परिमाण बहुत छोटा होता है। ये भी मैंने बताया था आपको कि गुरुत्वाकर्षण बल बहुत ही कमज़ोर बल होता है। आ, वो एग्जाम्पल भी दिया था कि जैसे डस्टर का ही ले लो कि डस्टर ज़मीन पर रखा हुआ है, यानी पृथ्वी ने उसको अपनी तरफ खींचा हुआ है, उसके बीच में क्या लग रहा है? गुरुत्वाकर्षण बल। लेकिन मैंने उसको डस्टर को बहुत ही आसानी से नीचे से उठा लिया, यानी गुरुत्वाकर्षण बल से ज़्यादा बल मैंने ही लगा दिया, तभी तो मैं उसको उठा पाया। इसका परिमाण कैसा होता है गुरुत्वाकर्षण बल का? बहुत ही छोटा। परिमाण मतलब वो संख्या, ये मैं पचास बार बता चुका हूँ क्लास में, परिमाण क्या चीज़ होती है। तो परिमाण इसका कैसा होता है? बहुत ही छोटा। लेकिन वैद्युत बल का परिमाण कैसा होता है? बहुत बड़ा। तो इससे ये एक बात क्लियर होती है कि गुरुत्वाकर्षण बल जो है वो कमज़ोर बल है और वैद्युत बल जो है वो काफ़ी मजबूत बल है। एग्जाम्पल के लिए दिया हुआ है कि दो इलेक्ट्रॉनों के बीच जो बल लगता है, यानी एफ ई, एफ ई कौन सा है? दो इलेक्ट्रॉनों के बीच लगने वाला। और ये क्या है? एफ जी। एफ जी कौन सा हुआ? गुरुत्वाकर्षण बल। तो ये वैद्युत बल और ये गुरुत्वाकर्षण बल, ये लगभग लगभग इसका दस की पावर फोर्टी थ्री, ठीक है, तो टेन की पावर फोर्टी थ्री इतने गुना अधिक होता है। तो आप समझ सकते हो कि कितने ज़्यादा मजबूत बल है ये गुरुत्वाकर्षण बल की तुलना में।
अब इसके बाद एक लास्ट पॉइंट है इसमें कि आकर्षण और प्रतिकर्षण दोनों प्रकार का होता है, जबकि गुरुत्वाकर्षण बल केवल कैसा होता है? आकर्षण होता है। ये भी आपको बताया कि गुरुत्वाकर्षण में सिर्फ़ आकर्षण लगता है, जबकि ये जो वैद्युत बल है, ये आकर्षित और प्रतिकर्षित दोनों करते हैं, क्योंकि जब धनावेश होगा, जब धनावेश होगा दोनों तरफ़ तो प्रतिकर्षित, या ऋणावेश हो दोनों तरफ़ दोनों तरफ़ क्या हो? ऋणावेश, यानी माइनस माइनस हो तो प्रतिकर्षित करेंगे, और धनावेश धनावेश होगा दोनों तरफ़ तो प्रतिकर्षित करेंगे। लेकिन अगर ये विपरीत होंगे तो ये आकर्षित कर लेंगे, यानी प्लस और माइनस एक दूसरे को क्या कर लेंगे? आकर्षित। तो ये बात भी डिस्कस हो चुकी है, सभी वही पुराने पॉइंट थे जो क्लास में मैंने बताए थे, लेकिन मैंने एक बार फिर भी आपको रिपीट कर दिए। इसके बाद क्या था? इसके बाद है कुलाम के नियम की सीमाएँ, यानी कुलाम का नियम जो हमने पढ़ा, जिसके ऊपर इतने सारे सवाल किए थे, उसकी कुछ सीमाएँ हैं, यानी वो कुछ जगह लागू होता है और कुछ कंडीशंस में लागू नहीं हो पाता, यानी कि वो हर जगह सत्य नहीं है। तो किन बातों के लिए सत्य है जो आपके कोर्स में वो हम देख लेते हैं। पहला है सिर्फ़ बिंदु आवेशों के लिए। किसके लिए? सिर्फ़ बिंदु आवेश। ये भी मैं बता चुका हूँ कि ये जब भी कुलाम का नियम लगेगा, वो बिंदु आवेश से क्या मतलब है कि वो बहुत ही छोटे हैं, इतने छोटे हैं जैसे कि एक बिंदु। ये बात भी मैंने बताई थी आपको। तो सिर्फ़ बिंदु आवेशों के लिए लागू होता है, यानी बड़े आवेशों के लिए ये कार्य नहीं करेगा। उसके लिए जो नियम कानून होंगे वो हम आगे बढ़ेंगे, लेकिन बिंदु आवेशों के लिए जो होगा वो कौन सा होगा? कुलाम का नियम। तो बिंदु आवेश से बड़े होंगे तो ये लागू नहीं हो पाएगा। ये सीमा हो गई इसकी एक। और दूसरी सीमा क्या है कि एक वस्तु के विभिन्न भागों के बीच बल कुलाम के नियम से नहीं निकलेगा, यानी एक ही वस्तु के विभिन्न भाग है। मान लीजिए कोई वस्तु है और इस पे ये पूरी धनावेशित है या ऋणावेशित है, जैसी भी है, कोई भी एक आवेश मान सकते हैं आप, मान लीजिए धनावेशित है, एक ही वस्तु के विभिन्न भागों के बीच, यानी यहाँ पे भी धनावेश है, यहाँ पे भी धनावेश है, तो इनके बीच में जो लगने वाला बल है इसको हम कुलाम के नियम से नहीं निकाल पाएँगे। ये इसकी एक सीमा हो गई, वहाँ पे ये कार्य नहीं करता। उसे कैसे निकालेंगे वो जब आएगा आगे तब देख लेंगे, ठीक है। दूसरी सीमा ये हो गई। अच्छा, इसमें एक बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है, सवाल भी आ जाता है कई बार कि साबुन का बुलबुला है, इसको यदि आवेश दें तो उसका आकार बढ़ेगा, ठीक है। यदि कोई साबुन का बुलबुला है, साबुन का बुलबुला आप देखा होगा जब कपड़े वगैरह धोते हैं तो ये छोटे छोटे बुलबुले से बन जाते हैं नीचे। तो इसको यदि आवेश दें, अब वो चाहे धनावेश हो चाहे ऋणावेश, एक ही तरह का आवेश दिया जा सकता है, ये दोनों दोनों दे दिए, ठीक है। तो मान लीजिए धनावेश दे दिया तो क्या होगा, उसका आकार बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि अगर साबुन का बुलबुला है और यहाँ पे भी ये सारा मान लीजिए धनावेश है, तो ये धनावेश इस धनावेश को प्रतिकर्षित करेगा। जब प्रतिकर्षित करेगा तो ये किनारे दूसरे एक दूसरे से दूर जाएंगे, किनारे एक दूसरे से दूर जाएंगे तो साबुन के बुलबुले का आकार बढ़ेगा। अब ये अगर मान लीजिए ऋणावेश भी होता, अगर किसी को लग रहा है कि ऋणावेश होता तो अगर ये सारा ऋणावेश होता तो ये ऋणावेश इस ऋणावेश को प्रतिकर्षित करता, ये ऋणावेश इसको प्रतिकर्षित करता और ये ऋणावेश इसको प्रतिकर्षित करता। तो ऐसे करते करते एक दूसरे से दूर जाते दूर जाते तो साबुन का बुलबुला धीरे धीरे बड़ा होने लगता। तो अगर इसको हम आवेश देंगे तो क्या होगा, साबुन का बुलबुला का आकार बढ़ने लगेगा। तो सवाल कैसे आ जाता है कि साबुन के बुलबुले को यदि आवेश दिया जाए, अब वो आवेश कह भी सकता है कि धनावेश दिया जाए या ऋणावेश दिया जाए, तो क्या होगा, आकार बढ़ेगा, आकार घटेगा, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो इस तरह से या तो आपको बहुविकल्प में पूछ लेंगे या आपसे अति लघु वगैरह में पूछ लेंगे, तो आप लिख देंगे कि आकार उसका बढ़ेगा, ये इसका आंसर होगा। तो इसमें तो सीधा आंसर दिया है, क्वेश्चन नहीं दिया एग्जाम्पल के तौर पे। क्वेश्चन कैसे आता है वो मैंने आपको बता दिया। इसके बाद एक तीसरा पॉइंट और होगा इसमें कि ये सिर्फ स्थिर आवेशों के लिए सत्य है। तीसरा पॉइंट इसमें नहीं आ पाया, तो आपकी बुक में लिखा होगा आपने कि सिर्फ और सिर्फ स्थिर आवेशों के लिए, यानी गतिमान के लिए ये यूज़ नहीं होता। ये लाइन भी मैं कई बार कह चुका था आपसे क्लास में कि ये सिर्फ स्थिर आवेशों के लिए सत्य होता है, गतिमान आवेशों के लिए नहीं होता सत्य। तो स्थिर होंगे तो हम कूलाम का नियम का उपयोग कर सकते हैं, नहीं तो नहीं। इसलिए आपने जितने भी क्वेश्चन करे होंगे ना वो सब यही थे कि एक वर्ग है, एक यहाँ पे रख दिया, एक यहाँ पे रख दिया, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, या एक त्रिभुज है, एक यहाँ पे रख दिया, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे। तो ये सभी क्या थे, ये सभी स्थिर थे, एक भी आवेश ऐसा नहीं था जो गतिमान हो, जितने भी सवाल आपने किए थे। तो ये किसके लिए है, सिर्फ स्थिर आवेशों के लिए। तो अगर आपसे सवाल आ जाए कि कूलाम के नियम की सीमाएं लिखिए, तो आप क्या लिख देंगे, आप तीन पॉइंट लिख देंगे कि ये सिर्फ बिंदु आवेशों के लिए लागू होता है, एक वस्तु के विभिन्न भागों के बीच कूलाम के नियम से हम बल नहीं निकाल सकते, और तीसरा ये सिर्फ स्थिर आवेशों के लिए लागू होगा, गतिमान आवेशों के लिए नहीं। हालांकि इसमें ज़्यादातर पॉइंट वही थे जो क्लास में डिस्कस करे, लेकिन मैंने फिर से इसलिए बता दिया ताकि आपको एक बार को वो रिपीट हो जाए, क्योंकि अब काफ़ी दिन हो चुके। अब इसके बाद ये वो सवाल हैं जो मैंने आपको कराए थे, ठीक है। अच्छा, ये इस वाले पेज पर आ गया था ये वाला पॉइंट। यह केवल स्थिर आवेशों के लिए सत्य है, गतिमान आवेशों के लिए नहीं, ठीक। अच्छा, उसके बाद ये वो सवाल ही मैंने आपको क्लास में करा दिए, ये आपकी कॉपी में भी हुए हुए होंगे। ये 2018 का सवाल है, ये मैं करा चुका हूँ क्लास में। तो ये याद नहीं कि आप करके लाए थे या मैंने कराया था, शायद मैंने कराया था। इसके बाद आते हैं हम अपने टॉपिक पे जो आज चलेगा यहाँ से, ठीक है। इसकी मैं आपको पीडीएफ भेज दूंगा, वहाँ से आप नोट कर लेंगे, मैं समझा रहा हूँ इस वाली वीडियो में।
तो इसके बाद वैद्युत क्षेत्र वैद्युत क्षेत्र आवेश के चारों ओर का वह, एक मिनट तो किसी वैद्युत आवेश के, किसी वैद्युत आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें कोई अन्य आवेश आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण के बल का अनुभव करता है, वैद्युत क्षेत्र कहलाता है। मतलब क्या है कहने का कि जब कोई वस्तु होगी, वस्तु है, वो किसी भी तरह के आवेश से आवेशित है, माइनस है या प्लस है, ठीक है, तो वो जिस भी क्षेत्र में रखी होगी और अगर वहाँ पे वो किसी भी तरह का बल अनुभव कर रही है तो उस क्षेत्र को हम क्या कहेंगे, एक वैद्युत क्षेत्र कहेंगे। यानी वहाँ पे किसी ना किसी आवेश की उपस्थिति और भी है। तो यही आपकी परिभाषा है, एक बार दोबारा पढ़ लेते हैं। किसी विद्युत आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र, कटी हुई है ये वाली लाइन कटी हुई, तो किसी विद्युत आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें कोई भी, जिसमें कोई अन्य आवेश आकर्षण, आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण के बल का अनुभव करता है, वैद्युत क्षेत्र कहलाता है। ठीक है, जिसमें वो आकर्षण या प्रतिकर्षण का अनुभव करेगा ऐसा क्षेत्र क्या कहलाएगा, वैद्युत क्षेत्र। और जहाँ पे वो आकर्षण या प्रतिकर्षण का ना करे, मान लीजिए आपने कहीं पे कोई आवेश ले जाके रख दिया, प्लस क्यू या माइनस क्यू, और वो कहीं भी ना उस पर आकर्षण महसूस हो रहा है ना उस पर प्रतिकर्षण। अभी महसूस कैसे होगा, मान लो आपने कोई आवेश रख दिया ले जाके, वो अगर दूर भागने लगे तो यानी यहाँ पे भी प्लस आवेश रहा होगा, तो इसने इसको दूर चला दिया, ठीक है, तो इसने कैसा अनुभव करा, धनावेश का। और अगर इसको अपनी तरफ खींचने लगा तो यानी यहाँ पे कोई आवेश है जो माइनस क्यू का है, तो इसने इसको अपनी तरफ खींच लिया, यानी इसने अब भी कैसा महसूस किया, आकर्षण का, और इस वाले में कैसा महसूस किया, प्रतिकर्षण का। तो जो आकर्षण और प्रतिकर्षण जिस क्षेत्र में महसूस होता है उस क्षेत्र को हम क्या कहते हैं, वैद्युत क्षेत्र। और ये एक कैसी है, एक सदिश राशि है, यानी एक ऐसी क्वांटिटी है, एक सदिश। सदिश का मतलब आप समझ गए होंगे, इसके अंदर दिशा होगी, इसके अंदर परिमाण भी होगा। ठीक है, इसके बारे में हम आगे देखेंगे। दिशा बताएंगी हमें वैद्युत बल रेखाएं और परिमाण बताएगा हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो परिमाण से मतलब कितना मजबूत वो क्षेत्र है, जितना ज़्यादा परिमाण होगा उतना ज़्यादा बड़ा वैद्युत क्षेत्र होगा, यानी उसकी तीव्रता उतनी ही अधिक होगी। ठीक है, तो उस पर उतना ही अधिक वो बल लगाएगा। जैसे कुछ बड़ी चुंबकें होती हैं, कुछ छोटी चुंबकें होती हैं, तो बड़ी चुंबकों का क्षेत्र भी कैसा होता है, बड़ा, यानी कि उनकी तीव्रता भी कैसी होती है, बड़ी, अर्थात उनका परिमाण कैसा होता है, बड़ा। तो परिमाण बताएगा हमें वैद्युत क्षेत्र का, वो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता बताएगी हमें परिमाण के बारे में, वैद्युत बल रेखाएं बताएंगी हमें दिशा के बारे में। अब ये वैद्युत बल रेखाएं क्या हैं और ये वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या है, वो भी इसके नीचे देखते हैं।
ठीक है, तो वैद्युत क्षेत्र आपको उम्मीद है क्लियर हो गया होगा। ऐसा क्षेत्र जिसमें कोई भी वस्तु या सॉरी कोई भी आवेश आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण के बल का अनुभव करता है, वैद्युत क्षेत्र कहलाता है। अब इसके बाद आ जाइए, इसके बाद हैं वैद्युत बल रेखाएँ। अच्छा, इससे पहले एक वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कर लेते हैं, उसके बाद पढ़ेंगे वैद्युत बल रेखाएँ। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या बताएगी? ये बताएगी परिमाण किसका? वैद्युत क्षेत्र का, ये लिखा हुआ। तो किसी वैद्युत क्षेत्र में स्थित एकांक परीक्षण धनावेश पर लगने वाला बल वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हमें मान लीजिए किसी भी क्षेत्र में पता करना है कि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी है। तीव्रता मतलब वहाँ पे कितना एक तरह से स्ट्रॉन्ग या कमज़ोर क्षेत्र है। तो उसके लिए हम क्या लेंगे? एक परीक्षण धनावेश। परीक्षण धनावेश को किससे दिखाते हैं? क्यू नोड, ठीक है। और ये धनावेश ही लेंगे। और धनावेश क्यों लेंगे? क्योंकि जिसने सबसे पहले एक्सपेरिमेंट किया था उसने ये धनावेश लेके ही किया था, तो इसलिए धनावेश लेके पढ़ाया जा रहा है। अगर ऋणावेश लेके किया होता तो हम ऋणावेश से पढ़ते आज, ठीक है। तो ये डाउट किसी को नहीं होना चाहिए कि धनावेश ही क्यों, ऋणावेश क्यों नहीं, ठीक है। मान लीजिए वो धनावेश है, कैसा? परीक्षण धनावेश। परीक्षण धनावेश का मतलब इससे हम परीक्षण करेंगे कि धनावेश, वो जो क्षेत्र है विद्युत क्षेत्र का, जहाँ पे मतलब वैद्युत क्षेत्र है, उसकी तीव्रता कितनी है, उसको हम पता किससे करेंगे? परीक्षण धनावेश से। लिख देता हूँ एक बार, धनावेश। अब इसे हम बहुत ज़्यादा छोटा लेंगे, इसमें लिखा हुआ होगा कैसा होता है ये, बहुत ज़्यादा छोटा। इसको ले जाके रख देंगे, इस पर हम देखेंगे कितना इस पे बल लग रहा है उस क्षेत्र में ले जाने पर, उससे हमें पता चलेगा जितना अधिक बल लगेगा इसके ऊपर उतनी ही उस क्षेत्र की तीव्रता ज़्यादा होगी, और जितना कम बल लगेगा उतनी ही उस क्षेत्र की तीव्रता कम होगी। अच्छा, ये खुद छोटा क्यों होना चाहिए? इसको ऐसे समझो जैसे आपके घर में मीटर लगा होता है बिजली का, ठीक है। मान लिया आप 100 यूनिट की बिजली एक महीने में यूज़ करते हो, ये तो सभी जानते होंगे, बिजली को यूनिट में नापते हैं कि इतने यूनिट फूक गई, ठीक है। तो यूनिट के हिसाब से ग्यारह रुपये की यूनिट है, बारह रुपये की यूनिट है, अभी पता नहीं कितने रुपए की है, तो मान लो बारह रुपये की एक यूनिट है और आपने महीने में सौ यूनिट फूकी, तो आपका बिल कितना आया? बारह गुणा सौ यानी कि बारह सौ रुपये, ठीक है। तो ऐसे ही करके बिल निकालते हैं तो होगी, चलो अलग बात। तो अगर आपके घर में मीटर लगा हुआ है, ठीक है, और हमें ये पता करना है कि आपके यहाँ यूनिट कितनी फूकी, तो मीटर ही बताएगा। और एक मीटर खुद भी लाइट लेता है, तो मान लो महीने में ये पॉइंट पाँच यूनिट की लाइट खुद लेता है, इतनी लाइट तो ये भी खाएगा, इसमें एक छोटी सी लाइट लगी होती है, चलता तो ये भी लाइट से ही है। तो लेकिन ये बताता क्या है कि आपने पूरे महीने में कितनी बिजली यूज़ करी, तो वो बताता है कौन? मीटर। और ये खुद भी यूनिट कितनी लेता है, मान लो पॉइंट पाँच यूनिट, तब आपको बताता है कि आपने पूरे महीने में मान लो सौ यूनिट यूज़ करी, ठीक है। तो ये बहुत कम यूनिट ले रहा है, ठीक है। अब सोचो अगर ये खुद ही दो सौ यूनिट लेता और ये बताता कि आपने 100 यूनिट यूज़ करी है। तो बिजली वाले तो आपको आके कहते हैं कि हमें 300 यूनिट के पैसे दो। 300 यूनिट के क्यों? क्योंकि 100 यूनिट तो वो जो आपने खर्च करी हैं और 200 यूनिट वो जो इस मीटर ने ली हैं, ये बताने के लिए कि आपने 100 यूनिट खर्च करी हैं। तो ये तो पागलपन वाली बात हो जाती है ना। तो इसी वजह से इसको हम बहुत ही छोटी बिजली के रूप में रखते हैं, यानी ये कितनी बिजली लेता है, बहुत ही ना के बराबर। तो 100 के आगे पॉइंट पाँच कितना हो गया, लगभग लगभग ना के बराबर। इसीलिए हम जब हम वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता नापेंगे, यहाँ पे माप रहे थे हम बिजली, आप माप रहे हैं हम वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, तो ये क्या काम करेगा हमारे मीटर की तरह, ठीक है। तो अगर ये खुद ही बहुत बड़ा होगा तो हमें सही से अंदाज़ा नहीं हो पाएगा कि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी है, क्योंकि अगर ये मीटर ही खुद ज़्यादा बिजली लेने लगेगा तो हमें यही नहीं पता चलेगा कि हमने कितनी बिजली यूज़ करी और मीटर ने कितनी बिजली यूज़ कर ली, तो हमें सही से कभी पता ही नहीं चलेगा कि हमारा वास्तव में बिल बनता कितना है। इसीलिए ये खुद बहुत छोटा होना चाहिए इधर मीटर बिजली वाले केस में, और जब वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता मापेंगे तो ये परीक्षण धनावेश भी कैसा होना चाहिए, बहुत ज़्यादा छोटा। समझ में आ गया होगा इसको क्या कहते हैं, परीक्षण आवेश। अच्छा, अब इसको फिक्स करने के लिए सब अपने आप नापेंगे, मान लो सब एक्सपेरिमेंट करने लगे तो सबका सही होना चाहिए ना, तो इसको सेट करने के लिए कि सबका एक जैसा है, किसी के मान अलग अलग ना आए, तो ये बहुत छोटा तो है लेकिन उस बहुत छोटे को हमने परिभाषित नहीं किया कि बहुत छोटे का मतलब कितना। किसी के लिए दो माइक्रोकुलाम बहुत छोटा होगा, किसी के लिए तीन माइक्रोकुलाम बहुत छोटा होगा, किसी के लिए पॉइंट पाँच माइक्रोकुलाम लेके जा सकता है कोई, कितने भी ले जा सकते हैं। तो इसको हमने फिक्स कर दिया कि हम निकाल लेंगे एक कुलाम के लिए, के लिए एक कुलाम के लिए। तो ये जो परीक्षण धनावेश है ये बराबर होगा किसके, एक कुलाम के। इसीलिए इसको हम कहते हैं एक कुलाम का मतलब ये एक हो गया, ये तो मैं पूरी ग्यारहवीं में बताता हुआ आया हूँ, एक अंक। इसीलिए इसकी परिभाषा में जो लिखा हुआ है वो अब आपको समझ में आ जाएगा कि किसी विद्युत क्षेत्र में स्थित एकांक परीक्षण धनावेश, परीक्षण धनावेश भी आप समझ चुके होंगे, जिससे हम परीक्षण करेंगे कि यहाँ पे तीव्रता कितनी है, जैसे हम बिजली के लिए मीटर का यूज़ करते हैं। परीक्षण धनावेश पर लगने वाला बल वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाता है। तो इस परीक्षण धनावेश पे जितना भी बल लगेगा, कब, जब हम उसे किसी विद्युत क्षेत्र में ले जाएंगे, ठीक है। तो किसी विद्युत क्षेत्र में ले जाने पर एकांक परीक्षण धनावेश पर लगने वाला बल वैद्युत क्षेत्र की क्या कहलाता है, तीव्रता कहलाता है। इसे ई से प्रदर्शित करते हैं और ई बराबर होता है एफ अपॉन क्यू नोट, जहाँ पे क्यू क्या है, एकांक परीक्षण धनावेश, और एफ क्या है, उस पर लगने वाला बल, ठीक है। तो फॉर्मूला हो गया ई बराबर एफ अपॉन क्यू नोड, और क्यू नोड हो गया परीक्षण धनावेश कैसा, एकांक वाला। ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है छोटा सा एकांक थोड़ा ऊपर। इसका मात्रक क्या हो जाएगा, ये क्या है बल न्यूटन, ये क्या है आवेश यानी कुलाम, ये हो गया न्यूटन प्रति कुलाम। या इसका दूसरा मात्रक होता है एक वोल्ट प्रति मीटर। और एक तीसरा मात्रक और है, इसके तीन तीन मात्रक हैं, ये कई बार सवाल आ जाते हैं इसलिए तीन तीन बताने पड़ते हैं। यह है जूल प्रति कुलाम प्रति मीटर। क्या है, जूल प्रति कुलाम प्रति मीटर। ये दोनों सवाल आए हुए हैं, एक बार इसका मात्रक पूछा गया है, ये वाला भी और ये वाला भी। तो इसको ऐसे मत समझना कि ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके तो दो तीन मात्रक हो गए, एक याद कर लेंगे बहुत है। तो कभी ऑप्शन में ये वाला मात्रक मिल जाएगा आपको सिर्फ, कभी ये वाला मिल जाएगा, ज़्यादातर तो ये वाला आ ही जाता है जो नॉर्मल है। ठीक है, तो आपको तीनों मात्रक पता होने चाहिए ताकि आपका सवाल गलत ना हो। तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या हो गई, किसी वैद्युत क्षेत्र में स्थित एकांक परीक्षण धनावेश पर लगने वाला बल वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाता है। इस वाली वीडियो में शायद वैद्युत क्षेत्र ही हो पाएगा क्योंकि अब काफ़ी बड़ी हो गई है। बस इसकी विमा और देख लेते हैं। किसी भी आवेश क्यू पर लगने वाला बल कितना होगा, एफ बराबर क्यू ई। ये पिछले वाले से बन गया फॉर्मूला। कैसे, ये जो क्यू नोड था ये इधर चला गया इसकी गुणा में, इसकी गुणा में चला गया तो एफ बराबर, तो आप कहोगे यहाँ पे क्यू नोड क्यों नहीं है, क्योंकि मैंने ऊपर ही लिख दिया है किसी भी आवेश क्यू पर। अब किसकी बात करने लगा मैं, क्यू की, क्योंकि आपने एकांक पर अगर निकाल लिया है, अगर एक कुलाम पे आपने आवेश निकाल लिया तो आप दो पे बता सकते हो, दो से गुणा कर दो, तीन पे बताओगे तो तीन से गुणा कर दो किसकी, एक की। ऐसे ही क्यू पे बताओगे तो क्यू गुणा एक, तो कितना आएगा क्यू। इसलिए यहाँ पे क्या हुआ, सिर्फ क्यू। तो किसी भी धनावेश क्यू पर लगने वाले बल को किससे दिखाएंगे, एफ बराबर क्यू ई। वैद्युत क्षेत्र की विमा क्या हो जाएगी, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की विमा वही तो होगी, वैद्युत क्षेत्र की विमा वही तो होगी जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की विमा होगी। और वो किससे निकलेगी, इसके किसी भी एक मात्रक को ले लो, न्यूटन प्रति कुलाम, ठीक है, न्यूटन की विमा रख दी, कुलाम यानी आवेश की विमा रख दी, ए ऊपर चला गया, टी भी ऊपर चला गया और सोल्व करके ये आ गया। इतना तुम मैं समझता हूँ अब आपको आ ही गया होगा। ठीक है, इसकी दिशा धनावेश पर लगने वाले बल की दिशा में होती है। वैसे ही लाइन तक करेंगे, बाकी बाद में पढ़ेंगे। इसकी दिशा कैसी होती है, धनावेश पर लगने वाले बल की दिशा में ही होती है। हमने शुरू में ही धनावेश माना था, और जो वैद्युत क्षेत्र की दिशा है इसको हमने कहा है कि ये उसकी दिशा में होती है जिस दिशा में धनावेश होता है, और ऋणावेश के कैसी होगी फिर, इसको और डिटेल में अगली वीडियो में देखेंगे। फिलहाल आपका विमा तक का काम हो गया है यहाँ पे। इतना किसी को समझ में ना आया हो तो आप नीचे जो यूट्यूब होगी उसमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, या जब आपका व्हाट्सएप का ग्रुप खोला जाएगा तो आप उसमें पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही हो पाएगा इस वीडियो में, बाकी देखेंगे नेक्स्ट में। Thank you.